तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और ये जो वीडियो है ना, ये पूरे भूगोल, जिसको इंग्लिश में कहते हैं ज्योग्राफी, ये ज्योग्राफी का मस्ट भी ऑब्जेक्टिव से भरा वीडियो है, जो कि आप जब देखेंगे तो इसमें इतना महत्वपूर्ण प्रश्न है कि ये देखने के बाद वीडियो आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जब आप एग्जाम देने के लिए जाएंगे तो इसी में से आपको प्रश्न देखने को मिलेगा। और आपको बता दें कि इसका नाम ही है ज्योग्राफी, और इस वीडियो को देखने के बाद तो बिल्कुल आपका ज्योग्राफी बदल जाने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहां से शुरू होता है आपका पहला प्रश्न, और पहला प्रश्न है कि कोयला किस प्रकार का संसाधन है। तो ऑप्शन कोई भी हो, उत्तर होगा अनवीकरणीय। अब देखिए ऑप्शन में देखना होगा कि जैसे नवीकरणीय है कि अनवीकरणीय, तो अनवीकरणीय दिया होगा तो आप अनवीकरणीय ही चुनेंगे, इसलिए कि अनवीकरणीय संसाधन कोयला कहलाता है। अब प्रश्न संख्या दो देखेंगे, नदियों में बाढ़ आने का प्रमुख कारण क्या है? तो जल की अधिकता सही उत्तर होगा। क्यों? जब जल की अधिकता होगी तो सीधी सी बात है कि बाढ़ आएंगे, और जब बाढ़ आएंगे तो बहुत सारे घर गिरेंगे, बहुत सारी क्षति होंगी। तो जल की अधिकता यानी जल अपने काबू में आ जाए तो सीधी सी बात है कि बाढ़ आना संभव है, ठीक है ना, हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि बाढ़ आएंगे, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या तीन, बिहार में कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त क्षेत्र है? यानी कि बिहार में बताना है कि वो कौन सा ऐसा जगह है जहां पर बाढ़ आने की सबसे ज्यादा संभावना होती है, तो वह है उत्तरी दक्षिणी बिहार, ठीक है ना। अब अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पांच, निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहा गया? देखिए ऐसा नदी बताइए, ठीक है ना, जो बिहार का शोक कहा गया, और क्यों कहा गया? देखिए बिहार का शोक क्यों कहा गया, क्योंकि वो वो नदी है कि जब बहती है ना तो क्या होती है ना कि बहुत ज्यादा फसल को नुकसान पहुंचा देती है, इसलिए उसको बिहार का शोक नदी कहा गया, ठीक है ना। तो उस नदी का नाम हम लेंगे कोसी नदी, ठीक है ना। तो बिहार का शोक कहा गया तो उसको हम कहेंगे कोसी, ठीक है ना। कहीं भी आप देखेंगे प्रश्न निम्नलिखित में से आ, किस नदी को बिहार का शोक कहा गया, तो और भी बहुत सारे ऑप्शन दिए होंगे, लेकिन उसका सही उत्तर होगा कोसी नदी, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है छह, ठीक है ना, महासागर के तली पर होने वाले कंपन को किस नाम से जाना जाता है, ठीक है ना, तो उत्तर होगा सुनामी। अब अगला प्रश्न है कि 2 दिसंबर 2004 को विश्व के किस हिस्से में भयंकर सुनामी आया था। देखिए बात 2 दिसंबर की है और साल 2004 की है, ठीक है ना। तो 2 दिसंबर 2004 की बात है कि विश्व के सबसे, ठीक है ना, सबसे भयंकर सुनामी आया था, तो वो किस हिस्से में आया था, ठीक है ना, तो वो बंगाल की खाड़ी में आया था, ठीक है ना। इसका सही उत्तर हो जाएगा बंगाल की खाड़ी।
अब अगला प्रश्न देखें, प्रश्न संख्या आठ, बाढ़ के समय निम्नलिखित में से किस स्थान पर जाना चाहिए? ऑप्शन है ऊंची भूमि वाले स्थान पर, कि गांव के बाहर, कि जहां है उसी स्थान पर, कि खेतों में। सीधी सी बात है कि जब बाढ़ आएंगे, बाढ़ तो आता है जल की अधिकता से, तो जब जल की अधिकता से बाढ़ आता है तो सीधी सी बात है हर तरफ पानी ही पानी दिखाई देंगे, तो आप अपना घर में क्यों रहेंगे, ठीक है ना। या फिर गांव के बाहर जाने से क्या फायदा, आप तो ऐसे स्थान पर जाओगे जहां पर आपका जो वाटर का लेवल है उससे थोड़ा सा ऊंचा उठकर रहेंगे, ठीक है ना। तो आप वही जगह पर जाएंगे जो, जो आपका वाटर लेवल है उससे थोड़ा सा ऊंचे स्थान पर जाएंगे, तो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऊंची भूमि वाले स्थान पर जाएंगे, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, मलबे के नीचे दबे हुए लोगों को पता लगाने के लिए किस यंत्र की मदद ली जाती है? मलबा किसको बोला जाता है? जैसे मान लीजिए कि आपके शहर में बहुत बड़े बड़े बिल्डिंग है और बिल्डिंग जब गिरा तो बहुत सारे उस बिल्डिंग के नीचे लोग दब गए, तो ऐसे लोगों को पता लगाने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है वो है इंफ्रारेड यंत्र, ठीक है ना। तो आपका ऑप्शन बहुत सारे यंत्र का नाम दिया होगा ऑप्शन में, तो उसमें आप चुनेंगे इंफ्रारेड एक ऐसा यंत्र है जो मलबे के नीचे दबे हुए लोगों को पता लगाया जाता है, ठीक है ना। अब अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है सुनामी किस स्थान पर आता है? तो समुद्री इलाके में, यानी समुद्री जो जगह होते हैं ना वहां पर जो है ना सुनामी आने की हंड्रेड परसेंट चांसेस होती हैं। तो सुनामी किस स्थान पर आता है? तो सही उत्तर होगा समुद्र। अब अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या ग्यारह, भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति कैसी होनी चाहिए? अच्छा बताइए, कोई ऐसा जगह, सॉरी बताइए कि ऐसा जगह जहां पर भूकंप आने की संभावना होती है, मतलब हमेशा वहां पर भूकंप आते रहते हैं, ठीक है ना, तो वहां पर घर किस ढंग से, किस ढांचे से आप बनाने की कोशिश करेंगे? क्या चरकोर बनाएंगे, क्या वृत्ताकार बनाएंगे? नहीं, आप बनाएंगे आयतकार, ठीक है ना। तो इसका सही उत्तर होगा कि भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति आयतकार होनी चाहिए। अगला प्रश्न देखेंगे, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? तो वनोन्मूलन होगा इसका सही उत्तर। अब देखिए अगला प्रश्न है, सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? तो सबसे पहले आप लोग इस बात को समझिए कि सोपानी कृषि किसे कहते हैं। देखिए हम लोग जो खेती करते हैं वो समतल क्षेत्र में समतल खेती करते हैं, यानी हमारी खेत की जो आ, लेवल होता है ना वो बराबर होता है, एक समतल होता है, ठीक है ना। तो वहां पर हम लोग बराबर एकदम खेती करते हैं। लेकिन ऐसा राज्य जहां पर सोपानी कृषि होती है, अर्थात सोपानी का मतलब ये हुआ कि जो खेती करने का जो स्टाइल होता है ना वो खेत का कुछ ऐसे डिजाइन काटा जाता है जो सीढ़ीनुमा टाइप का दिखता है, और सीढ़ीनुमा टाइप का दिखता है ना तो उसी सीढ़ीनुमा पर जो है ना ये फसल को उगाए जाते हैं, फसल चाहे कोई भी हो, तो जिस फसल की खेती सीढ़ीनुमा डिजाइन से की जाती है, ठीक है ना, तो ऐसे कृषि, ऐसे खेती को हम लोग सोपानी कृषि कहते हैं। और इसी सोपानिक कृषि को पूछा है कि सोपानिक कृषि किस राज्य में प्रचलित है, तो इसका सही उत्तर होगा उत्तराखंड। ठीक है, अब अगला देखिएगा प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन क्या है? देखिए वैसे तो किसी जीव को नष्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन वैज्ञानिकों को क्या कहना, उन लोगों का काम है कुछ नया नया चीज का आविष्कार करना। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर एक एड, एड्रीन नामक एक ऐसा रसायन है जो मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला है, जो कि मेढक के प्रजनन को रोका जा सकता है। ठीक है ना, तो मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन है वो है एड्रीन। अगला प्रश्न है कि काली मृदा का दूसरा नाम क्या है, यानी काली मृदा को एक और नाम से जानते हैं, उस उसका क्या नाम है, तो रेगुर मिट्टी। अगला प्रश्न सोलह देखेंगे, कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में निहित है, तो छियानवे दशमलव पांच प्रतिशत। अब अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सत्रह, देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था? तो देश में जो बांधे थी, ठीक है ना, उस बांधों को जिसने भी भारत का मंदिर कहा उसका नाम है पंडित नेहरू, यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू। अब अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या अट्ठारह, प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है? तो आप सही उत्तर चुनेंगे पैंसठ प्रतिशत। ठीक है, अब अगला देखेंगे, अगला प्रश्न क्या है, प्रश्न संख्या उन्नीस, भारत में दो हज़ार एक में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार है? तो आप सही उत्तर चुनेंगे उन्नीस दशमलव दो सात प्रतिशत। अगला प्रश्न देखेंगे बीस, बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? तो मात्र पांच प्रतिशत। ठीक है ना, अब सही अब आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है इक्कीस, किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? ठीक है ना, तो इसका उस राज्य का नाम है मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न देखेंगे बाईस, संविधान की धारा इक्कीस का संबंध है। देखिए संविधान हम लोग पढ़ते हैं तो कोई जरूरी नहीं है कि हमारे हिंदुस्तान के चलाने के लिए जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो सिर्फ हिंदुस्तान को माने चलाने के लिए ही है, ऐसा नहीं है, ये ज्योग्राफी में भी कहीं देखने को मिलता है उसकी धारा। ठीक है ना, तो संविधान की धारा इक्कीस का संबंध है वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण। ठीक है ना, तो वन्य जीवों का बचाव, प्राकृतिक संसाधनों का बचाव, ठीक है ना, संविधान की धारा इक्कीस से हमें समझ में आता है। प्रश्न संख्या तेईस देखेंगे, कौन सा जीव केवल भारत में ही पाया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा डॉल्फिन। ठीक है ना, ये डॉल्फिन ही एक ऐसा जीव है जो केवल भारत में ही पाया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे चौबीस, भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है, यानी कि अगर ऑप्शन दिया रहेगा बहुत सारे राज्य का, जैसे बिहार दे देगा, झारखंड दे देगा, कर्नाटक दे देगा, तेलंगाना दे देगा, मतलब ये दे देगा राज्य का ना, उसमें आप चुनेंगे कर्नाटक, क्योंकि कर्नाटक एक ऐसा राज्य है जहां पर लोहे की उत्पादन ज्यादा होती है। अगला प्रश्न है पच्चीस, किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? तो इसका सही उत्तर होगा असम।
अगला प्रश्न देखेंगे 26 नंबर। 26 नंबर प्रश्न है, ठीक है, भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर होगा डिगबोई। 27 नंबर प्रश्न को देखेंगे, एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत घर है, विद्युत गृह को ही विद्युत घर कहते हैं, तो ये सही उत्तर होगा तारापुर। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है 28, भारत में सबसे पहले स्थापित लौह इस्पात कंपनी है, तो आपने टाटा का नाम तो सुना होगा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा टाटा लोहा इस्पात कंपनी। 29 नंबर प्रश्न है, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी? देखिए, जब हमारे देश की स्वतंत्रता प्राप्त हुई, यानी हमारे जब देश स्वतंत्र हुआ तो उस समय सड़क तो बहुत ज़्यादा नहीं थी, लेकिन जितनी भी सड़क थी उनकी कुल लंबाई थी 2.42 लाख किलोमीटर। ठीक है, अब अगला प्रश्न है 30, बिहार में कितना प्रतिशत क्षेत्र में खेती की जाती है? तो मात्र 60%। ठीक है ना, लेकिन मुझे तो नहीं लगता है कि 60% में, क्योंकि अब तो बहुत बड़े बड़े घर बन गए हैं, बहुत बड़े बड़े बिल्डिंग बन गए हैं, तो मेरे हिसाब से लगता है कि अब 60% में घर बन रहा है और 40% में खेती की जा रही है। नो प्रॉब्लम। अगला प्रश्न देखते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है 31, बिहार में नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? यानी कि बिहार में एक ऐसा जिला जहां पर नहरों द्वारा आज भी खेती की सिंचाई की जाती है और अधिक मात्रा में की जाती है, तो वो है रोहतास। 32 नंबर प्रश्न देखेंगे, कांवर झील कहाँ पर स्थित है? तो बेगूसराय जिला में। बेगूसराय का नाम सुने होंगे, बहुत प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न देखेंगे 33, बिहार में कार्यरत जल विद्युत परियोजनाओं की कुल विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी होती है? तो सही उत्तर होगा 44.20 मेगावाट। 34 नंबर प्रश्न देखेंगे, सिगरेट का कारखाना कहाँ है? तो इसका सही उत्तर होगा मुंगेर में। 35 नंबर प्रश्न देखेंगे, रेल वर्कशॉप कहाँ स्थित है? तो सही उत्तर होगा जमालपुर। <clears throat> अगला प्रश्न देखेंगे, 36 नंबर प्रश्न है, खाद कारखाना कहाँ स्थित है? तो सही उत्तर होगा बरौनी। 37 नंबर प्रश्न देखेंगे, बिहार की पहली रेल लाइन थी, तो सही उत्तर होगा ईस्ट इंडिया रेल मार्ग। 38 नंबर प्रश्न देखेंगे, पटना हवाई अड्डा का क्या नाम है? तो इसका सही उत्तर होगा जयप्रकाश अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन। 39 नंबर प्रश्न देखेंगे, 2001 में बिहार की कुल जनसंख्या कितनी थी? तो 2001 में बिहार की कुल जनसंख्या 8 करोड़ से अधिक थी। अब अगला प्रश्न देखेंगे 40 नंबर। 40 नंबर प्रश्न है, मानचित्र में नीले रंग से किस भाग को दिखाया जाता है? जो मानचित्र में आप नीला रंग देखते हैं वो किस चीज को संकेत करता है? तो वो जल का संकेत करता है। सही उत्तर होगा जल। 41 नंबर प्रश्न देखेंगे, लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? तो इसका सही उत्तर होगा अनवीकरणीय योग्य संसाधन है। 42 नंबर प्रश्न देखेंगे, कौन सा खनिज अपक्षयित पदार्थ को अवशिष्ट भार को त्यागता हुआ, अगला है, हाँ देखेंगे, त्यागता हुआ चट्टानों के अपघटन से बनता है? तो इसका सही उत्तर होगा बॉक्साइट। 43 नंबर प्रश्न देखेंगे, मोनाजाइट रेत में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा थोरियम। 45 नंबर प्रश्न देखेंगे, कौन सा एजेंसी सर्व-, सार्वजनिक क्षेत्र में स्टील को बाजार में उपलब्ध कराती है? तो S A I L SAIL company जो है ना, वो सार्वजनिक क्षेत्र में स्टील को बाजार में उपलब्ध कराती है। अगला प्रश्न देखेंगे 46 नंबर। 46 नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि कौन से दो दूरस्थ स्थित स्थान पूर्वी पश्चिमी गलियारे से जुड़ा है, ठीक है ना, तो इसका सही उत्तर होगा सिलचर तथा पोरबंदर। 47 नंबर प्रश्न है कि कौन सा परिवहन साधन भारत में प्रमुख साधन है? तो परिवहन के लिए सबसे प्रमुख और सबसे ज्यादा जिसको प्रायोरिटी दिया जाता है वो है रेल परिवहन। 48 नंबर प्रश्न है, सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है? तो सही उत्तर होगा चूना पत्थर। 49 नंबर प्रश्न है कि काला लोहा किसे कहा जाता है? तो सही उत्तर होगा मैग्नेटाइट। 50 नंबर प्रश्न को देखेंगे कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपको जानना चाहिए, एकदम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, ये मतलब कई बार पूछ चुका है क्वेश्चन, तो इसका सही उत्तर होगा 5 जून। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या 51, बंगाल की खाड़ी का चक्रवात किन महीनों में भयानक होता है? तो सही उत्तर होगा अक्टूबर नवंबर। अब 52 नंबर देखेंगे, भूस्खलन से अधिक प्रभावित होता है तो कौन सा राज्य होता है? तो इसका सही उत्तर होगा कश्मीर और उत्तराखंड। अगला प्रश्न है 53, चीनी उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन है? यानी कि कौन सा राज्य है जो चीनी उत्पादन के लिए सबसे आगे रहता है? तो वो है उत्तर प्रदेश। 54 नंबर प्रश्न देखेंगे, चूना पत्थर का उपयोग किस उद्योग में होता है? तो इसका सही उत्तर होगा सीमेंट। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है भारत में जूट के कितने कारखाने हैं? तो 77। अब जो अगला प्रश्न है वो है 56, पश्मीना ऊन किस जानवर से बनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा उस जानवर का नाम है भेड़। भेड़ एक ऐसा जानवर है जिसके द्वारा पश्मीना ऊन बनाया जाता है।
तो देखा ना, यह वीडियो कितना जबरदस्त और अति महत्वपूर्ण प्रश्नों से भरा हुआ वीडियो था। तो क्यों रखेंगे अपने पास, दोस्तों के पास भी शेयर करेंगे ताकि उसको भी फायदा हो सके। और हाँ, एक जरूरी बात ध्यान से सुनिएगा, इस चैनल पर अमित सर के माध्यम से पूरी एसएसटी का सब्जेक्टिव का निचोड़ वीडियो आने वाला है, जो आप देखना नहीं भूलेंगे। आपको बता दें कि अभी तक यूट्यूब के इतिहास में ऐसा वीडियो आने वाला है अमित सर के माध्यम से जो पूरे एसएसटी के सब्जेक्टिव का निचोड़ होगा। और आपको बता दें, इतिहास में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, मतलब प्रश्न है और उसका उत्तर याद करना, फिर डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन होते हैं। मैं आपको बता दूं कि इसकी सबसे बड़ी मेरिट क्या है कि जो इतिहास में जो आप प्रश्न देखेंगे ना, तो प्रश्न कोई भी हो, ध्यान रखिएगा, प्रश्न कोई भी हो, ऐसा उत्तर का निचोड़ निकाले हैं कि सिर्फ उत्तर वही होगा जिसका निचोड़ उन्होंने निकाल करके रखा है। तो फिर आप इंतजार कीजिए उस वीडियो को, बहुत ही जल्दी वो वीडियो अपलोड होने वाला है। तो बने रहिए मेरे साथ इस चैनल पर और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।